भाई सबसे पहले thank you so much यार, आप सभी के प्यार और सपोर्ट के वजह से आज हमारे यूट्यूब चैनल पर पचास हज़ार फिफ्टी के सब्सक्राइबर हिट हो चुके हैं। तो ऐसा ही प्यार मोहब्बत बनाए रखो। यूट्यूब पे हंड्रेड के एक लाख सब्सक्राइबर बहुत जल्द हिट करना है भाई, बहुत सालों का ड्रीम है अपना। वो अवार्ड आता है ना फिर हंड्रेड के होने के बाद, जो सिल्वर प्ले बटन बोलते हैं यूट्यूब के तरफ से जो आता है, वो अपने को चाहिए, ठीक है। तो let's see, मेहनत अपनी जारी है, कंटेंट रेगुलर आएगा आप लोगों के लिए। और इंस्टाग्राम पे भी जाके फॉलो करना, 200 के इंस्टाग्राम पे भी जल्द कंप्लीट करने का है। सो बात करेंगे आज के वीडियो की। तो अगर आप लोगों ने इस वीडियो का Part 1 Video नहीं देखा होगा तो देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। सो आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे मैंने जो दुकान का बोर्ड है ना उसको हवा में उड़ाया। उसके बाद जो दुकान का विजिटिंग कार्ड था वहां पर लोगो था दुकान का, ठीक है, तो उसको मैंने कैसे हाईलाइट किया लाइक this, और जूता कैसे ऊपर से नीचे ड्रॉप हुआ और उसके साइड में इस तरह के मैंने फायर एजेस लगाए थे। At last but not the least, इस तरह के दो क्रिएटिव ट्रांजिशंस जो हमने किए इस तरह के आरजीबी रिमोट के साथ। यार शूटिंग के वक्त ना मैं थोड़ा मतलब कंफ्यूज था कि यार इस, इसमें क्या कुछ क्रिएटिव किया जाए। तो मेरे घर पे ना ये था, ठीक है, आरजीबी रिमोट। फिर मेरे माइंड में एक आइडिया आया, यार आरजीबी रिमोट में जो कलर्स होते हैं, ये देखो यहाँ पर डिफरेंट टाइप के कलर्स है, कलर्स दबाएंगे तो लाइट का कलर चेंज होता है। तो क्यों ना हम लोग यहाँ पर कलर जैसा येलो दबाया तो शूज का कलर येलो हो जाए। तो इसको मैं घर गया या घर से उठा के लेके गया उनके शॉप में जब शूटिंग चालू थी तब, एंड काफी ज्यादा मजा आया शूटिंग में भी। तो ये सारी चीजें हम लोग कवर करने वाले हैं आज के वीडियो में। तो वीडियो आप लोग एकदम ध्यान से देखना, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, एडिटिंग में तो भाई काफी मजा आने वाला है। एंड चलिए गाइस आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो alight motion में हम लोग वीडियो को लेके आएंगे। उसके बाद एडिटिंग प्रोसेस मैं एंडिंग वाले पार्ट से कर रहा हूँ, क्योंकि स्टार्टिंग पर मैंने बिल्डिंग ग्लोइंग वाला इफेक्ट लगाया है तो दुकान है ही नहीं स्टार्टिंग में। तो अगर दुकान ही नहीं है तो बोर्ड कहाँ से होगा। तो एंडिंग वाले पार्ट पर पूरी दुकान दिख रही है मेरे वीडियो पर क्लियर, इसलिए मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ प्रोसेस। आप लोग चाहो तो स्टार्टिंग से ही एडिटिंग प्रोसेस कंटिन्यू कर सकते हो, अगर आपका कोई दूसरा वीडियो होगा जहाँ पर बिल्डिंग या फिर दुकान पहले से होगी। अब यहाँ पर हम लोग सबसे पहले इस फ्रेम को सेव करेंगे, ठीक है, फोटो के फॉर्मेट में। तो ऊपर एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन देख पा रहे होंगे आप लोग, वहां पर जाके current frame as a PNG वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना और नीचे एक्सपोर्ट का ऑप्शन है वहां पर क्लिक कर देना। अब इस वाली फोटो से हम लोग दो काम करेंगे। सबसे पहला दुकान के बोर्ड की पीएनजी हम लोग बनाएंगे, उसके बाद बोर्ड को हम लोग यहाँ से हटाएंगे इस तरीके से, ठीक है। तो पिक्सार्ट एप्लीकेशन में फोटो को लेके आएंगे, then नीचे से कटआउट वाले ऑप्शन में जाके यहाँ पर जो दुकान का बोर्ड है ना सिर्फ वो वाला एरिया फिल करेंगे, और अगर कुछ एक्स्ट्रा की चीज कैप्चर हो जाती है तो उसको हम लोग मैन्युअली इरेज कर सकते हैं। एंड कुछ इस टाइप से प्रॉपर बोर्ड की पीएनजी बना के इसको सेव करेंगे। इसके बाद हमारा दूसरा काम है बोर्ड को यहाँ से रिमूव करना। तो कोई भी ऑब्जेक्ट रिमूवर वाले एप्लीकेशन में जाके ये चीज पॉसिबल होगी। सो दोनों काम हो जाने के बाद वापस alight motion एप्लीकेशन में आ जाना, नीचे प्लस वाला आइकन दिख रहा है उसमें जाके मीडिया, और जिस इमेज में से अपन ने बोर्ड को रिमूव किए थे ना उस वाले इमेज को यहाँ पर लेके आएंगे और इसके साथ साथ बोर्ड की पीएनजी को भी लेके आएंगे।
देखो करना क्या है, जो पीएनजी है ना बोर्ड की, वहां पर क्लिक करके नीचे से मूव एंड ट्रांसफॉर्म वाले ऑप्शन में जाना। अब यहाँ पर स्टार्टिंग में हम लोग की लगाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करना। उसके बाद आगे चलते हैं वीडियो में, इतने में और एक की लगाएंगे, तो यहाँ पर फिर से क्लिक करेंगे और नीचे जो बॉक्स बनाया है ना, वहाँ से हम लोग जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसको अप डाउन मूव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से हम लोग इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए इसको ऊपर लेके जाते हैं इतना, देन फिर से थोड़ा आगे चलते हैं वीडियो पर और यहाँ पर फिर से एक की लगाएंगे एंड फिर से इसको थोड़ा ऊपर लेते हैं। अब और आगे चलते हैं वीडियो में और यहाँ पर और एक की लगाएंगे, देन फिर से चलते आगे वीडियो में और यहाँ पर एक लास्ट वाली की लगाएंगे और इसी की फ्रेमिंग पर हम लोग इस बोर्ड को जूम करते हुए कैमरे के आगे लाएंगे। तो जूम करने के लिए ये देखो यहाँ पर जेड वाला ऑप्शन दिख रहा, उसमें जाना। अब नीचे जो बॉक्स बनाया है ना, यहाँ से हम लोग इसको जूम इन जूम आउट का एक्टिविटी कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए इसको जूम करते हैं, उसके बाद यहाँ पर इसको नीचे लाएंगे एंड फिर से इसको जूम करेंगे, फिर से नीचे लाएंगे, फिर से जूम करेंगे, जिससे होगा ये कि ये जो बोर्ड है ना ये पास में आते जाएगा, ठीक है, कैमरे के। ये देखो ऊपर गया, ठीक है, उसके बाद ये आगे आया, ठीक है, इस तरीके से। अब गाइज हम लोग इसको ना घुमाते हुए आगे लाएंगे, ठीक है। तो इसको घुमाने के लिए क्या करना, लास्ट वाली जो दो की फ्रेम्स है ना ये वाले, तो लेफ्ट साइड वाला जो की फ्रेम है ये वाला, ठीक है, लास्ट सेकंड, यहाँ पर आके देखो यहाँ पर राइट साइड में ये वाला आइकन दिख रहा, उसमें जाना, की फ्रेम लगाने का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर, तो लगा दो की फ्रेम। उसके बाद आगे चलते हैं वीडियो पे और जहाँ पर अपनी लास्ट वाली की फ्रेम थी ना इतने में, ठीक है, देन यहाँ से की फ्रेम लगाना और इसको कर देना 180 डिग्री, दैट्स इट. अब देखो ये गया ऊपर, ठीक है, ऊपर जाने के बाद ये देखो मूव होते हुए एकदम कैमरे के आगे आया। कितना गजब लग रहा ना वीडियो। तो इसी बात पे लाइक बनता है यार, फटाफट से लाइक कर दो वीडियो को। घुमाने वाली चीज मैं आपको फिर से बताता हूँ ताकि और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो लास्ट के जो दो की फ्रेम है ना, बस उसी के ऊपर आपको फिर से की फ्रेम लगा के इसको 180 डिग्री कर देना, तो ये ऑटोमेटिक घूम जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ गया। अब इसके बाद एक लास्ट काम है, लाइक देखो यहाँ पर जो बोर्ड है ना वो नॉर्मल ऊपर जा रहा है, इसको हम लोग क्या करेंगे, पलटाते हुए ऊपर लेके जाएंगे, जिससे कि ये चीज रियल लगेगी, हाँ सही में बोर्ड उड़ते हुए ऊपर जा रहा। तो इफेक्ट्स वाले ऑप्शन में जाके ऐड इफेक्ट और यहाँ पर सर्च करना फ्लिप लेयर, इस वाले इफेक्ट को लगाएंगे। फर्स्ट नंबर पे आ रहा एंगल, तो इसको सबसे पहले हम लोग एडजस्ट करेंगे। स्टार्टिंग में एक की लगाएंगे, ठीक है, उसके बाद थोड़ा आगे चलते वीडियो में और इतने में यहाँ पर और एक की लगाएंगे एंड इसका जो इंटेंसिटी है ना इसको इंक्रीज करेंगे लाइक थर्टी थ्री थर्टी फाइव तक। देन थोड़ा सा आगे बढ़ते वीडियो में और यहाँ पर भी आपको और एक की लगाना है। अब इंटेंसिटी को रखेंगे 98% तक। इसके बाद और आगे चलते वीडियो में और जहां पर बोर्ड ऊपर जाके रुक रहा है ना उसी टाइमिंग पर आपको यहाँ पर रुक जाना है और यहाँ पर भी एक की लगा देना। अब इसकी इंटेंसिटी को रखेंगे हम लोग डायरेक्ट 358 तक। इसके बाद नीचे देखो एक्सेस वाला ऑप्शन है, उसमें आएंगे और यहाँ पर भी हम लोग की फ्रेमिंग करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर जो कीज लगाएंगे हम लोग वो अलग रहेगी। इसके पहले जो अपने लगाए थे एंजल वाले ऑप्शन में जस्ट इसके ऊपर का, इसमें की कीज अलग थी और एक्सेस वाला जो ऑप्शन है इसकी कीज अलग रहने वाली है। तो एक्सेस वाले ऑप्शन में आके यहाँ पर स्टार्टिंग में ही एक की लगाएंगे और इसकी इंटेंसिटी हम लोग रखेंगे एटी वन परसेंट तक। देन थोड़ा आगे चलते वीडियो में और यहाँ पर फिर से एक की लगाएंगे और इसकी इंटेंसिटी रखेंगे हम लोग नाइन्टी एट परसेंट तक। अब देखो आप लोग लग रहा ना उड़ते हुए ऊपर जा रहा।
इसके साथ साथ और एक इफेक्ट लगाएंगे जिसका नाम है ऑटो शेक। यहाँ पर सर्च करोगे तो मिल जाएगा। देखो यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है मैग्नीट्यूड वाला, तो इसकी की फ्रेमिंग हम लोग स्टार्टिंग से नहीं करेंगे। जहाँ पर दुकान का बोर्ड उड़ते हुए ऊपर जाके रुक रहा है ना, उसी टाइमिंग पर हम लोग यहाँ पर एक की लगाएंगे एंड इसकी इंटेंसिटी रखेंगे इलेवन परसेंट। देन थोड़ा आगे जाते वीडियो में और यहाँ पर फिर से एक की लगाएंगे और अब इसकी इंटेंसिटी रखेंगे हम लोग ट्वेंटी फोर या फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट तक। एंड फाइनली ये वाला इफेक्ट हमारा पूरी तरह से क्रिएट हो चुका है, रिजल्ट आपके स्क्रीन पर। सो, अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे मैंने दुकान का जो विजिटिंग कार्ड था, जहाँ पर लोगो था शॉप का, उसके आजू बाजू में फायर इफेक्ट लगा के हाईलाइट किया इस तरीके से लाइक दिस। तो चलिए इसको देखते हैं। तो alight motion ऐप में वीडियो को लेके आएंगे, उसके बाद आगे चलते वीडियो पर, और जैसा अपन ने पहले वाले प्रोसेस में किए थे, लाइक इस वाले फ्रेम का स्क्रीनशॉट लिए थे, तो सेम चीज़ हम लोग यहाँ पर करेंगे। इस फ्रेम को सेव करेंगे एज अ फोटो के फॉर्मेट में, तो ऊपर एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन है, वहाँ पर जाके current frame as a PNG वाला ऑप्शन सिलेक्ट करके नीचे से एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन है वहाँ पर क्लिक करना। उसके बाद पिक्सार्ट एप्लीकेशन में जाके विजिटिंग कार्ड का पीएनजी बनाएंगे, साइड का बैकग्राउंड रिमूव करके, जैसा अपन ने पहले वाले प्रोसेस में किए थे सेम। उसके बाद वापस alight motion ऐप में आके जिस टाइमिंग पर अपन ने फ्रेम का फोटो सेव किए थे ना, उसी टाइमिंग पर इस पीएनजी को लेके आना और विजिटिंग कार्ड के ऊपर प्रॉपर इसको प्लेस करेंगे। अब इसमें मूवमेंट डालेंगे तो मूव एंड ट्रांसफॉर्म वाले ऑप्शन में जाके स्टार्टिंग पर एक की लगाएंगे, देन थोड़ा आगे चलते वीडियो में फिर से यहाँ पर एक की लगाएंगे एंड इसको यहाँ से स्वाइप डाउन करेंगे फिंगर की मदद से, तो ये नीचे आ जाएगा। और फिर जेड वाले ऑप्शन में जाके इसको यहाँ से जूम करेंगे, ठीक है। इससे होगा ये कि जहाँ पर विजिटिंग कार्ड है ना, वहां से निकल के आगे आएगा, ठीक है। अब साइड में ये वाला ऑप्शन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसमें जाके यहाँ पर स्टार्टिंग पर एक की लगाएंगे, उसके बाद हल्का सा थोड़ा आगे चलते वीडियो पर फिर से यहाँ पर और एक की लगाएंगे और इसको माइनस में घुमाएंगे लाइक फाइव या फिर सिक्स। तो यहाँ पर मूवमेंट लग चुकी है लेकिन दिख नहीं रहा अच्छी तरीके से, ठीक है, हाईलाइट नहीं हो रहा वो विजिटिंग कार्ड। तो हम लोग क्या करेंगे, इसके आजू बाजू में फायर वाला इफेक्ट लगाएंगे जिससे मूवमेंट एकदम क्लियर दिख जाएगी। तो नीचे इफेक्ट्स वाला ऑप्शन है, वहां पर जाके इलेक्ट्रिक एजेस सर्च करना और इस वाले इफेक्ट को लगाएंगे। ओके, तो सबसे पहले डिस्टेंस को पूरा जीरो करेंगे, पूरा कम, एंड थिकनेस को नहीं छेड़ेंगे और जो डिटेल है उसके नीचे का इसको जस्ट हल्का सा इंक्रीज करेंगे और डिस्टॉर्शन को हम लोग यहाँ पर कम करेंगे, ठीक है, लाइक इतना। उसके बाद कलर आप लोग आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलेक्ट करना जो आपको रखना है बैकग्राउंड में, like pink, red, blue, green, yellow, white, ठीक है। तो यहाँ पर पिंक थोड़ा ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है तो मैं पिंक को रखूँगा और जो ग्लो कलर है उसको एज इट इज़ रहने देते एंड फिर थोड़ा और नीचे चलते हैं और यहाँ पर देखो इवोल्यूशन वाला सेक्शन दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको आना है, स्टार्टिंग पर की लगाएंगे, उसके बाद सीधा एंडिंग पर और एक की लगाएंगे और लास्ट वाली की की जो इंटेंसिटी है ना उसको रखेंगे सिक्स या फिर सेवन के बीच में। इसके बाद थोड़ा और नीचे चलते हैं, देखो यहाँ पर मास्क वाला सेक्शन है, इसमें जाके स्ट्रेंथ वाला ऑप्शन और यहाँ पर स्टार्टिंग पर की लगाएंगे। देन थोड़ा आगे चलते हैं, यहाँ पर फिर से एक की लगाएंगे और स्टार्टिंग वाली जो की है ना इसकी इंटेंसिटी पूरी रखना, लाइक जितनी है वन परसेंट, तो इसको रखेंगे पूरा वन परसेंट और सेकंड वाली जो की है इसकी इंटेंसिटी रखना पूरी ज़ीरो, ठीक है।
पहली वाली की वन और दूसरी वाली की ज़ीरो। और इसके साथ साथ फ्लिप लेयर वाला इफेक्ट भी लगाएंगे जिससे कि विजिटिंग कार्ड थोड़ा पलटेगा। तो नीचे एंगल वाला जो सेक्शन है वहां पर जाके स्टार्टिंग पर पहली की लगाएंगे, उसके बाद थोड़ा आगे चलते वीडियो पर और यहाँ पर सेकंड वाली की लगाएंगे। इंटेंसिटी है ना वो आपको रखना है लगभग माइनस टेन परसेंट तक। उसके बाद नीचे एक्सेस वाला ऑप्शन है ना वहां पर जाके वही प्रोसेस करेंगे, लाइक स्टार्टिंग पर पहली की लगाएंगे, उसके बाद थोड़ा आगे चलते वीडियो पर यहाँ पर सेकंड की लगाएंगे और सेकंड वाली की की इंटेंसिटी आपको रखना है वन फोर्टी एट या फिर 150 डिग्री तक। दैट्स इट. अभी देखो आप लोग रिजल्ट। ओके गाइस, अब इस वाले इफेक्ट की बात करते हैं जहां पर जूता ऊपर से नीचे आ रहा है एंड इसके साइड में भी फायर एजेस लगे हैं एंड ये जैसे ही नीचे ड्रॉप होता है ना इसका ओरिजिनल वीडियो फ्लैश होता है। तो इस तरह की एक वीडियो रिकॉर्ड करेंगे शूज़ के साथ। उसके बाद जो हम करते हुए आ रहे हैं लाइक फ्रेम का स्क्रीनशॉट ले रहे हैं फोटो के फॉर्मेट में, तो वही चीज़ हम लोग यहाँ पर करेंगे। तो मैं इस वाली फ्रेम का स्क्रीनशॉट लूँगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो शूज़ है वो परफेक्ट दिख रहा है, पूरा क्लियर। तो ऊपर एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन में जाके current frame as a PNG and नीचे से एक्सपोर्ट। तो पिक्सार्ट एप्लीकेशन में आकर साइड का बैकग्राउंड रिमूव करके इसको पीएनजी में कन्वर्ट कर लेंगे। अब वापस alight motion में आकर जिस टाइमिंग पर अपन ने फ्रेम को सेव किए ना उसी टाइमिंग पर वीडियो को स्प्लिट कर देंगे एंड फर्स्ट वाली क्लिप को डिलीट कर देंगे और इस वाली क्लिप को थोड़ा आगे लेके चलते। इसको पूरा स्टार्टिंग पर मत लेके जाना क्योंकि स्टार्टिंग पर हम लोग कोई दूसरा वीडियो लगाने वाले हैं। देन उसके ऊपर जूते की पीएनजी को हम लोग एनिमेशन देके नीचे लाएंगे और उसके बाद ये इसका जो ओरिजिनल वीडियो है वो फ्लैश होगा। तो स्टार्टिंग पर कोई भी एक रैंडम वीडियो ले लेना है, जैसे कि यहाँ पर मैं लेता हूँ ये ब्लैक वाला वीडियो, ठीक है। उसके बाद इसको यहाँ से स्प्लिट कर देंगे एंड इसका सेकंड वाला पार्ट यहाँ से डिलीट, ठीक है। अब स्टार्टिंग पर जूते की पीएनजी को लेके आएंगे जो अपन ने एडिट किए थे पिक्सार्ट एप्लीकेशन में से एंड इसको प्रॉपर प्लेस करेंगे, लाइक जहाँ पर शूज़ है ना ओरिजिनल वाला उसके ऊपर बराबर प्रॉपर तरीके से इसको रख देंगे एंड पीछे से ट्रिम करेंगे। लाइक स्टार्टिंग वाली वीडियो जितने ड्यूरेशन पर है ना उतना रखेंगे क्योंकि इसके बाद जो है ना ओरिजिनल वीडियो स्टार्ट हो रही। उसके बाद नीचे से मूव एंड ट्रांसफॉर्म वाले ऑप्शन में जाके स्टार्टिंग में एक की लगाएंगे और लास्ट में एक की लगाएंगे। स्टार्टिंग वाली जो की है ना वहां पर आके इसको फ्रेम से आउट कर देना है, ठीक है, ऊपर लेके जाके इसको हटा देना है। और लास्ट वाली जो की है वहां पर आके नीचे जो बॉक्स बनाया है ना वहां पर फिंगर की मदद से इसको नीचे लेके आएंगे। अब देखो आप लोग, ये आया ऊपर से नीचे, लेकिन ये डायरेक्ट नीचे आ रहा। अब इसको घुमाते हुए नीचे लेके आएंगे तो क्या करना, फिर से मूव एंड ट्रांसफॉर्म वाले ऑप्शन में जाके यहाँ पर देखो ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर आना है। अगेन सेम कीज यहाँ पर लगाना है, लाइक स्टार्टिंग में और लास्ट में। अब स्टार्टिंग वाली जो की है ना इसको डायरेक्ट लेके जाना सीधा two hundred minus two hundred degree तक। अब देखो आप लोग, ये देखो इस तरीके से, भाई साहब लाइक बनता है यार, फटाफट से लाइक कर दो वीडियो को, अभी तक नहीं किया होगा तो। एंड इसके साइड में फायर इफेक्ट लगाएंगे तो इलेक्ट्रिक एजेस वाला जो इफेक्ट है वो आपको लगाना है, जो कि मैंने इसके पहले वाले TUTORIAL में बताया ही हूँ कि कैसे लगाना है। एंड यहाँ पर शूज में से जो लाइट रेज निकल रहे हैं ना, ये चीज alight motion में नहीं होगी, इसके लिए आपको जाना है कैपकट एप्लीकेशन के इफेक्ट्स में, नाइट क्लब वाले सेक्शन में आके यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना और यहाँ पर दिख जाएगा इफेक्ट जिसका नाम है वाइब्रेटिंग बीम ऑफ लाइट, तो इसको लगा देना। और ये वाले एडिटिंग का TUTORIAL यहाँ पर होता है एंड।
अब इस वाले ट्रांजिशन वीडियो में क्या हो रहा है कि जैसे ही मैं जूते का बॉक्स नीचे फेंकता हूँ ना, उसके अंदर का जो जूता है वो रिटर्न मेरे हाथ में आ रहा है। तो इसके लिए आपको दो तरह की वीडियोस रिकॉर्ड करना है। सबसे पहले वीडियो में क्या करना है कि जो जूते का बॉक्स रहेगा ना उसको नीचे फेंक देना है। उसके बाद सेकंड वीडियो में शूज़ को पहले से ही आप लोग हाथ में पकड़ना और फिर उसको नीचे फेंकना, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना, जैसे ही आप लोग नीचे फेंकोगे ना तो जूते के बॉक्स के अंदर ही जाना चाहिए जूता। यहाँ पर मेरे को पंद्रह से बीस टेक लेने पड़े थे क्योंकि शूज़ अंदर जा ही नहीं रहा था, कभी इधर गिर रहा था कभी उधर गिर रहा था। <laughs> तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना, सेकंड वीडियो में शूज़ को ऊपर से नीचे फेंकना है जूते के बॉक्स के अंदर। तो टाइमलाइन पर पहले वीडियो को लेके आएंगे और इसको पीछे से ट्रिम करेंगे वहां पर जहां पर बॉक्स फेंकने के बाद नीचे वाले सरफेस तक चले जाएगा। एंड इसके बाद सेकंड वाली वीडियोस शूज किए तो मैंने एक ही शूज के साथ वीडियो रिकॉर्ड नहीं किया हूँ क्योंकि अलग अलग शूज थे, तो तीन चार वीडियोस रिकॉर्ड करके यहाँ पर सभी को मैंने टाइमलाइन पर लेके आया। नीचे स्लाइड करोगे तो ऑप्शन दिख जाएगा रिवर्स वाला वहां से, एंड रिजल्ट कुछ ऐसा आएगा। अब इस वाले ट्रांजिशन में भी दो टाइप की वीडियोस रिकॉर्ड करना है। सबसे पहले वीडियो में अलग अलग कलर के चप्पल या फिर स्लाइडर पहनते हुए वीडियोस रिकॉर्ड करना है एंड सेकंड वाली वीडियो रिमोट के बटन्स को दबाते हुए रिकॉर्ड करना है। अब चप्पल वाली जितने भी वीडियोस है ना उनको टाइमलाइन पर लेके आएंगे, फिर नीचे से ओवरले में जाके रिमोट वाली वीडियो को लेके आएंगे। नीचे स्लाइड करोगे तो मास्क वाला ऑप्शन दिखेगा, उसमें जाके रेक्टेंगल वाला शेप सिलेक्ट करना और इसको यहाँ पर इस तरीके से एडजस्ट करेंगे। दैट्स इट, वीडियो आप लोगों का क्रिएट हो जाएगा। सो आई होप गाइस इस वाले वीडियो में मैंने जितने सारे एडिटिंग ट्रिक्स बताए अलग अलग टाइप्स के, वो चीज़ आपको क्लियर हो चुकी होगी। चलो मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।